जिनको दुनिया के अलावा कोई मतलम नहीं, जैसे कि मैं रत्य भर फर्णने पड़ता कि भख्वान है या नहीं है, है तो है, नहीं है तो नहीं है, तो इतना समझदार जरूर होगा कि वह मेरा मूल्यांकन मेरे करमों से करेगा, ना कि इस बात से कि मैंने कितने घंटे उसकी भक्ति में गुदारे ही, तो मैं क्यों भक्ति करूँ? मेरा विश्वास है कि अगर इश्वर है तो तार्किक होगा ही होगा, पैचारिक होगा, समझदार होगा, बुढ नहीं होगा, ठीक है, और नहीं है तो फिर मैं वैसे टाइम के खराब करूँ अपना, और है तो समझदार होना चीए, और है और समझदार नहीं है, तब तो मैं और पूजा क्यों करो। उससे बड़े के समझधार व्यक्ति आशिसा समय गुजरूँ तो मेरा ये विश्वास है.. अपने विश्वास का माम्ला है.. जिन को विश्वास है वो पूजा करते हैं.. मेरी घर में मुझे सोड़के भाकि सब धर्मिक भरते हमें.. आप लोग खरीद लेते हैं, आप नी खरीदते हैं शनी वार को लोहा, आप भी नी खरीदती हैं, आप मंगल वार और ब्यासपदी वार को बाल नहीं कटवाते हैं, इसे कितना लोग हैं, मंगल ब्यासपदी या शनी अच्छा, और मेरा उसूल है मंगल को ही कटवाता हूं, उ दिल्ली में यही खोलते हैं, जैसे पांच लोग वहां काम करते हैं, उसे ने एक अड़ादमी होता है। भारत में सबसे बड़ा हुआ है कि अंग्रेजी कैसे सीखें। बहुत साथ लोग रेपिडेक्स इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स वरी किताब पढ़ गया हैं, जैसे शीखना चाह रहे हैं। नामुम्किन है उससे सीखना, नामुम्किन एक दम। क्योंकि भाषा सीखने का अकेला तरीका है बातावरण, दूसरा कोई तरीका नहीं। आपके आसपस लोग उस भाषा बोलते हूं, बातशीत करते हूं, आप सुनते हूं, आप भी बोलने का प्यास करें, कोई आप पे हसे नहीं। जब आप गलती करें, आपको समझा दें। किसी अभियापक की ज़रुत भाषा के नहीं होती है। इस चीज़ को अभी से काम करना वो यह है, कि लिखने का अभियास कीजिए, और जिस दिन साड़े साथ मिनिट में धाई सो शब्द आप लिख पा रहे हैं, और बाकी लोग पढ़ पा रहे हैं, अपना लिखा तो पढ़े लेता है, अगर आप साड़े साथ मिनिट में धाई पढ़िए, समझिए, और बहुत तेज गती से, बहुत सड़ीक तरीके से लिखने का अभियास कीजिए, जो इनोंने किया, अभी आप से बात करेंगे हैं, आई-ए-स बनना बहुत आसान काम है, मुश्किल नहीं एक तम, मुश्किल केवल इसलिए है कि बहुत लोग बनना च ही से करनी आती हो, तो आसान काना, मुश्किल काम नहीं है, जो व्यक्ति मेंस के जी एस के चारों पेपर में सारे के सारे क्वेश्चन का आंसर लिख के आ जाता है, छोड़ता नहीं है, ये अपने आप में लगभग परयारत है कि वो कम से कम टॉप के कुछ लोगों में शाम इंटर्वी लिया, पुरा इंटर्वी हो गया, वो उठी, थेंक्यू सर, थेंक्यू सर, थेंक्यू में अम करके बाहर दाने लगी, तो चेहर परसंट थोड़े मज़ा किया कि सुक्याद में थे, उनको लगा ज़रा मज़े लेके देखते हैं बच्ची के, जब गेट के पास परसंट को उसी बोले, वैसे एक बात कहना चाहता हूँ, आपको चेहरा देखके लगता नहीं कि आपको इस बनाना चाहिए, आपको चेहरा ऐसा है नहीं, आइस टाइप का, तो लड़की बोली कि सर, अब जैसा भी स्वभाविक है, और चेहर तो कहीं का नहीं होता है, यह क प्रेजन्स आफ माइंड अभी एक ऐसी है, और उस समय बिन अम्रता की सीमाओं को लंग है, आप अपने मन की बात कह दे, ठीक तरीके से, यही एक अधुत्तर इंटर्व्यू में सारे पाप धो देता है, सारे पाप, अब जिदगी एक ही है, और दिक्कत है कि उसी में प्रय फैसला करेंगे, उसके हिसाब से आपके जिंदगी प्रभावित होके रहेगी, और अच्छा खासा असर पड़ जाएगा, और जब आप प्रयोग करेंगे, यानि के निरने करेंगे, तो हर निरने में गलत होने का खतरा तो है ही, निरने गलत सिर्फ इसलिए नहीं होता कि हम हमारे जीवन के बहुत सारे निरने ऐसे होते हैं जो गलत होते हैं, थोड़ा बहुत गलत तो हर निरने हैं, कुछ ज्यादा गलत हो जाते हैं, गलत भी है और उनका जिंदगी पर बहुत गयरा प्रभाव भी है, एक निरने गलत हो गया, उसका प्रभाव इतना गलत हो गया ह